Hello everyone and good evening. कैसे हैं आप लोग? शाम का टाइम हो रहा है और अंधेरा हो चुका है बाहर और शाम के अभी बज रहे हैं सात और मैं बस अभी kitchen में डिनर बना रही हूँ। तो सब्ज़ी मेरी बन रही है और साथ में मैं गूँथ रही हूँ आटा। तो आटा मैं नीचे ही बैठ के गूँथा करती हूँ क्योंकि मैं बताई थी ना कि एब्डोमिनल पेन हो रहा है मुझे बहुत ज़्यादा, तो बस इसीलिए धीरे धीरे आराम से अपने काम धीरे धीरे करती रहती हूँ। और सब्ज़ी भी उठ उठ के बीच बीच में मुझे चेक करना पड़ रहा था कि सब्ज़ी पकी है कि नहीं पकी है। तो आज मैं आपके साथ ना शेयर करूँगी इवनिंग टू night routine, मैं किस तरीके से अपने काम को मैनेज करती हूँ दूसरे दिन सुबह के भी काम को कि, कि मुझे सुबह आराम भी मिल जाए। तो बस यहाँ पे आटा गूँध लूँगी, उसके बाद आगे का जो काम है वो सब मैं करूँगी। और सब्ज़ी का तो डर लगता है, अगर मैं आटा गूँधती हूँ तो अक्सर ऐसा होता है कि सब्ज़ी मेरी जल जाती है, लेकिन मैं लो फ्लेम पे सब्ज़ी को रखी हुई हूँ। और आप लोग कैसे हैं कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताना कि आपको ब्लॉग कैसे लग रहे हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा पानी लगा के और आटा गूँध ली और उसके बाद मैं इसमें ही पलथन रख दी थी और बाद में मैं रोटी बनाऊँगी, उससे पहले मैं हैंड वॉश अपना कर ले रही हूँ। और नीचे आप kitchen का एरिया मेरा देख सकते हैं, इसमें मैंने रखा है एक बास्केट, जो स्टील वाला बास्केट है, इसमें जो बड़े बड़े बर्तन होते हैं ना उसको मैं रखा करती हूँ। एंड उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा मैशी पड़ा हुआ है मेरा kitchen. अभी रोटी थोड़ी देर बाद बनाना है तो मैं उसको ढक दी हूँ। एंड उसके बाद ये करेले की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो करेले की सब्ज़ी में पता है आपको, अगर आप ड्राई वाली सब्ज़ी बनाते हो ना तो बहुत सारा टाइम लगता है, आपको लो फ्लेम पे बनाना पड़ता है। लगभग सब्ज़ी मेरी पक चुकी है, लेकिन फिर भी उसको अभी और ड्राई करना है। और उसी बीच अभी मैं आ गई हूँ फिर से थोड़े से बर्तन मुझे करने हैं और बर्तन में लंच बॉक्स वगैरह है जो मैं सबसे पहले कर लेती हूँ। स्पर्श का लंच बॉक्स है, साथ में इनके हैं, तो ये सारे मैं वॉश करूँगी। जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता है, अगर दो या तीन लंच बॉक्स के मुझे टाइम मिलते हैं तो वैसे मैं वॉश कर लेती हूँ, फिर मैं सब्ज़ी चलाने चली जाती हूँ। तो इस तरीके से जल्दी जल्दी काम भी हो जाते हैं और बीच का जो टाइम है ना वो वेस्ट नहीं होता है, उस बीच में भी मेरा काम हो जाता है। तो ये सुबह मैं वॉश करूँगी, उससे अच्छा मैं शाम को ही वॉश करके रख देती हूँ कि सुबह के लिए मुझे आराम मिल जाए। और सुबह अगर वॉश करती हूँ ना तो फिर वो गीले गीले रहते हैं, सूखते नहीं है जल्दी। और यहाँ पे ना मैं सब्ज़ी निकाल रही थी सुबह के लिए कि मुझे सुबह क्या बनाना है, तो इसकी तैयारी मैं रात में ही कर लिया करती हूँ। तो सब्ज़ी मैं यहाँ पे कट करूँगी, तो परवल निकाल रही थी, थोड़े से परवल पॉलीथीन में थे और थोड़े से इस बास्केट में है, तो उसको मैं निकाल ले रही हूँ क्योंकि मैं सुबह बनाने वाली हूँ आलू परवल की सब्ज़ी। तो इसको मैं सुबह का जो सब्ज़ी होता है उसको मैं रात में ही डिसाइड कर लेती हूँ कि मुझे मॉर्निंग टाइम में बनाना क्या है। तो बस आ, मैं इसीलिए परवल को निकाल दी हूँ और उसको पानी से धो के उसके बाद मैं कट करूँगी। और आलू मुझे बॉईल करना है तो ये कुकर में ही मैं बॉईल कर ले रही हूँ क्योंकि इसमें मैंने दाल बनाया था शाम के टाइम।
तो इसीलिए मैं उसी में बॉईल कर ले रही हूँ, क्योंकि एक ही बार में आलू बॉईल करने के बाद मैं उसको रख दूँगी धोने के लिए। तो बस सब्ज़ी को भी बीच बीच में मैं चेक कर रही हूँ। ये देखिए सब्ज़ी लगभग मेरी बन चुकी है और करेले की सब्ज़ी में मैंने इसमें भरवा अचार भी डाला है। भरवा मिर्च वाला जो अचार होता है, इसे बहुत टेस्टी लगती है करेले की सब्ज़ी। एंड उसके बाद वो सब्ज़ी थोड़ा और ड्राई होने देती हूँ, आलू बॉयल हो रहा है। उसके बीच में ये परवल को भी मैं वॉश कर ले रही हूँ और इसके बाद मैं इसको कट करूँगी। साथ में मैंने रखा है दो एप्पल जो ख़राब हो रहा था, क्योंकि फिर ख़राब हो रहा था ना दो एप्पल, तो मैंने सोचा कि सैलड साथ में ही साथ में सैलड के साथ में इसको कट कर दे रही हूँ। और वैसे सैलड में एप्पल वगैरह रहते हैं तो टेस्टी भी लगता है खाने में और हेल्दी तो होता ही होता है। तो ये रात के लिए मैं डिनर के लिए ना सैलड कट कर रही हूँ। तो खीरा है, दो खीरा है और दो एप्पल है। तो इसको मैंने अभी पीलअप कर लिया है और परवल भी धो के मैंने रख लिया है। तो इसको छीलने के बाद फिर से मैं खीरा को वॉश कर ली हूँ एंड then slices में मैं इसको कट कर ले रही हूँ। और अगर मेरे पास गाजर मूली ये सब रहता है तो उसको भी मैं कट करती हूँ, बट अभी फ़िलहाल मेरे पास kitchen में मेरे फ्रिज में नहीं है, तो इसीलिए मैं कट नहीं कर रही हूँ। उसके बाद मैं ये एप्पल को छील के कट कर रही हूँ। इसमें बहुत सारे पार्ट्स ना ख़राब निकल गए थे। और अभी मैं यहाँ पे परवल को लेके यहाँ पे आ गई हूँ हॉल में बैठ के कट करने के लिए। सब्ज़ी मेरी बनी गई थी और एक साइड में आलू बॉयल हो रहा था, तो बस थोड़ा सी सब्ज़ी ठंडा हो जाए उसके बीच में ही ना ये मैं कट कर लेती हूँ जो भी मेरा टाइम था। और इस तरीके से ना हम अपने टाइम को सेव भी कर सकते हैं। सुबह का हमारा बहुत सारा टाइम मिल जाएगा और हम अगर पाँच दस मिनट लेट से भी उठेंगे ना तो ये झंझट नहीं रहता है कि मुझे सब्ज़ी कट करनी है। और यहाँ पे स्पर्श को ये पढ़ा रहे थे तो यहाँ नीचे मैट बिछा हुआ है और वो तो बस मस्ती करने में लगा हुआ था। और ये बैठे हुए थे नीचे ही और मैं इनसे बातें भी कर रही थी और मेरी सब्ज़ी भी अभी कट रही थी और साथ में आलू तो बॉईल हो ही रहा है, तो बस ज़्यादा टेंशन नहीं है। वैसे मैं आलू बॉईल करती नहीं हूँ, कभी करके रखती नहीं हूँ। अगर सैंडविच वगैरह बनाना रहता है तब भी मैं करती हूँ, या फिर आलू बॉईल करके सब्ज़ी नहीं तो ऐसे ही मैं प्लेन उसको छील के और सुबह सुबह सब्ज़ी बनाया करती हूँ। बट ये वाली जो सब्ज़ी थी ना, इन्होंने बोल दिया था कि बॉयल करके ही खाना है, तो बस इसीलिए। और इसमें से परवल के बीज जो हैं काफ़ी पक चुके थे, तो उसको मैं निक छील छील के निकाल रही हूँ और इनसे काफ़ी <laughs> स्पेशल सी बात हो रही थी मेरी, तो इसीलिए ज़्यादा मैं आप लोगों को बिज़ी दिख रही हूँ।
तो अभी परवल को मैंने कट कर लिया है और इसमें बहुत सारे ऐसे पार्ट थे ना जो मुझे फेंकने पड़ेंगे क्योंकि कुछ परवल उसमें से येलो हो गया था और कुछ में परवल में बीज बहुत ज़्यादा हार्ड हार्ड था तो उसका मैं बना नहीं सकती थी। तो इसी टाइम मैंने उस बीज को भी निकाल दिया क्योंकि बनाने के बाद फिर मुँह में जाता है ना तो वो अच्छा नहीं लगता है और फिर खाने को सब्ज़ी मन नहीं करता है। तो इसीलिए और आलू भी अभी बॉयल हो चुका है, अभी रात के नौ बजने वाले हैं। एंड ये ना अभी बाहर जा रहे थे कुछ लेने के लिए, स्वीट्स वगैरह लेना था, तो ये बोल रहे कि मैं अभी आता हूँ और तब तक मैं अभी बना ले रही हूँ रोटी। और रोटी जल्दी जल्दी बन जाएगी क्योंकि मैं जो आटा गूंथती हूँ ना एकदम माप के गूंथती हूँ कि कितनी एक कटोरी में, में पाँच रोटी होती है, तो उसके अकॉर्डिंग मैं ढाई कटोरी लेती हूँ, उससे ज़्यादा मैं आटा नहीं गूंथती हूँ। इस तरीके से अगर आप करते हो तो आप आटा जो आ, मतलब एक्स्ट्रा आपके पास ना नहीं बचेगा। और यहाँ पे मैंने पनीर निकाला था तो इसको मैं यहीं पर टांग दी थी, थोड़ा सा पनीर था तो उसको मैंने रख दिया है अभी फ्रिज में। एंड उसके बाद आलू को भी मैं छील के तब रख दे रही हूँ फ्रिज में, एक बड़े से बाउल में करके और मैं ढक के रखूँगी। और ये तो अभी मैं बना ली हूँ रोटी और सब्ज़ी भी ना ठंडी हो गई थी तो मैं उसको गर्म कर रही हूँ क्योंकि मुझे अभी निकालना है खाना। ये भी आ चुकी हैं बाहर से और उससे पहले ये जो पनीर वाला कपड़ा था जिसमें मैं पनीर बनाई थी इसको भी मैं अच्छे से वॉश करके और मैं यहीं पे टांग दूँगी ताकि सूख जाए, क्योंकि इसको मैं अगर रख दूँगी ना तो ये बिल्कुल पनीर जो थोड़ा थोड़ा चिपका रहता है उसमें आ, तो वो चिपक जाता है और फिर छूटता नहीं है। एंड उसके बाद थोड़े जो बर्तन हैं, लंच बॉक्स वगैरह हैं, कुछ लंच बॉक्स मैंने पहले वॉश कर लिए थे और कुछ अभी वॉश कर रही हूँ। जो स्पर्श का था वो मैंने पहले वॉश कर दिया था और ये अभी अभी जस्ट निकाले हैं तो इसको मैं अभी वॉश कर ले रही हूँ। और kitchen का लगभग सारा काम मेरा फिनिश हो चुका है और सुबह की आधी तैयारी भी मेरी हो चुकी है, तो सुबह मेरे मुझे ना ज़्यादा टेंशन नहीं होता है। एंड यहाँ पे मैं दाल निकाली हूँ, रोटी बन चुकी है, सब्जी निकाल लूँगी, सैलेड हो जाएगा। एंड सुबह के लिए मैं यहाँ पे भिगो रही हूँ चने, काले चने। तो ये सुबह सुबह खाना काफ़ी हेल्दी होता है तो मैं डेली भिगोती हूँ। और ये ख़त्म हो गया था तो बस ये अभी लेके आए हैं। तो गाइज़ आपको ब्लॉग अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो ये मैं इनसे पूछ रही थी कि ये थोड़ा सा खुला हुआ है ऐसा क्यों है, लेकिन अंदर से ना ओपन नहीं था, ऊपर से ही जस्ट फटा हुआ था इसका पॉलीथीन। तो बस इसको कट करके और सब तो मैं डब्बे में डालूंगी और थोड़ा सा मैं डाल दे रही हूँ मॉर्निंग के लिए। तो यहाँ पे एक छोटे से बाउल में ही डाल रही हूँ, ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, इतना से ही बहुत है क्योंकि शाम को कभी-कभी हम थोड़ा सा भून लेते हैं। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ आप लोग के साथ नेक्स्ट ब्लॉग में। ब्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।